नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। कुछ ही देर में आप सभी चंद्र ग्रहण को देखेंगे। आठ बजकर पैंतालीस मिनट से चंद्र ग्रहण की शुरुआत हो जाएगी और अप्रोक्स चार घंटे तक चंद्र ग्रहण लगा रहेगा। देश में तो नहीं बट दुनिया के कुछ हिस्सों में चंद्र ग्रहण जरूर दिखाई देगा। और चंद्र ग्रहण का इंस्टेंट प्रभाव कैसा रहेगा, मतलब कि चंद्र ग्रहण के ठीक बाद आने वाले पंद्रह दिनों में हमें क्या कुछ देखने को मिल सकता है और कहां सावधानी रखनी है, ये जानकारी मैं आप सभी को देने वाला हूं। देखिए, ये जो मई का महीना है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट महीना है, क्योंकि मई के महीने में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। प्लेनेटरी मूवमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और साथ ही साथ शुरुआत से ही आप देखिए शुरू हो चुका है। दो तारीख को शुक्रदेव ने राशि परिवर्तन किया, पांच तारीख को अभी ग्रहण देखने को मिल रहा है, दस तारीख को मंगलदेव राशि परिवर्तन करेंगे और उसके बाद सूर्यदेव राशि परिवर्तन करेंगे, फिर सूर्यदेव का एक सर्कल चलेगा, फिर आगे दूसरे ग्रहों का राशि परिवर्तन देखने को मिलेगा, बुध और शुक्र का अपना एक प्लैनेट बैलेंस देखने को मिलेगा। कई सारे चीजें, कई सारे इवेंट, कई सारी घटनाएं यहां पर देखने को मिलेगी और इसी वजह से May2023 बहुत ही ज्यादा खास महीना होने वाला है। एक तरह से 2023 के साल का एक टर्निंग पॉइंट रहेगा जो कि पूरे विश्व के लिए एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता हुआ नजर आएगा। अगर आप सभी ने मेरा लास्ट वीडियो चंद्र ग्रहण पे जो था वो देखा होगा तो मैंने उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही थी कि दो हज़ार तेईस के इस चंद्र ग्रहण की जो घटनाएं हैं ये किसी तरह का ट्रिगर है, ये किसी तरह का शुरुआती पॉइंट है और इस शुरुआत का अंत जो है वो 2024 के ग्रहण में जाकर के रुकेगा। It means कि यहां पर एक समय की शुरुआत हो रही है और ये समय की शुरुआत अपने आप में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो इसके ठीक प्रभाव जो देखने को हमें मिलेंगे वो पंद्रह दिनों के भीतर में ही हमें देखने को मिल जाएंगे और आने वाले पंद्रह दिनों में सबसे बड़ा जो बदलाव देखने को मिलेगा वो रहेगा मौसम के ऊपर। मौसम में बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन यहां पर देखने को मिलेगा। तेज धूप की जगह छांव और बादल देखने को मिलेंगे। अचानक समुद्र में लहरें उठते हुए दिखाई देंगी। अचानक से बारिश का आ जाना आप सभी को अचंभित करता हुआ नजर आएगा। कई सारी ऐसी घटनाएं होते हुए दिखाई देंगी। आसमान का कलर बदल जाना, हवाओं का रुख बदल जाना, हवाओं में आप देखिएगा कि स्पीड आ जाना, एक तरह से तूफान का रुख ले लेना, कुछ इस तरह की घटनाएं तो यहां पर जरूर दिखाई देती हैं।
सो ये जो ग्रहण है, ये ग्रहण जो है, ये मौसम के परिवर्तन का पीक लेकर के जा रहा है। मतलब कि अब धीरे धीरे पूरा जो साल रहेगा उसका मौसम काफी ज्यादा डिसबैलेंस होता हुआ नजर आएगा। इस तरह के योग तो यहाँ पर बहुत बहुत क्लियर यहाँ पर दिखाई देते हैं। साथ ही साथ ये जो मौसम है, ये जो समय है और ये जो आपका ग्रहण का जो रिजल्ट रहेगा, इसका पूरा प्रभाव फसलों के ऊपर भी पड़ता हुआ नजर आएगा। इसी वजह से आने वाला समय फसलों के लिए बहुत अच्छा नहीं है, आने वाला समय किसानों के लिए बहुत अच्छा नहीं है, आने वाला समय आप कह सकते हैं कि महंगाई की तरफ बढ़ता हुआ नजर आएगा। इस तरह के भी योग यहाँ पर क्लियरली दिखाई देते हैं और इसी वजह से बहुत क्लियर है कि ये समय पानी और आप कह सकते हैं बर्फबारी की वजह से फसलों को नुकसान पहुंचा सकता है या फिर बेमौसम बरसात की वजह से फसलों को नुकसान पहुंच सकता है। ये चीज यहां पर क्लियरली दिखाई देती है। तो इसी वजह से आप सभी को कहूंगा कि किसान भाइयों को जरूर कहूंगा कि अपनी फसलों का पूरा पूरा ध्यान रखें और पहले से ही प्रिकॉशंस लेकर के रखें ताकि आप सभी को इस समस्या से ना गुजरना पड़े। इसके बाद यहां पर देखा जाए इसका जो दूसरा प्रभाव पड़ेगा, इंस्टेंट प्रभाव की बात कर रहा हूं मैं, ठीक पंद्रह दिनों के अंदर। देखिए, क्योंकि इस बार जो ये ग्रहण पड़ रहा है और इस ग्रहण में खासकर जो इन्वॉल्वमेंट है वो हवा और पानी का बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है, इसीलिए ग्रहण का जो पूरा प्रभाव पड़ेगा वो हवा और पानी के ऊपर पड़ेगा। अब हवा और पानी हमारे जीवन के लिए दो महत्वपूर्ण अंग हैं। देखिए, पानी हमारा शरीर कहते हैं कि पानी से ही बना हुआ है या लिक्विड बहुत ज्यादा है हमारे शरीर में, 70% ऑलमोस्ट लिक्विड कवर करते हैं हम, तो इसीलिए लिक्विड एलिमेंट हमारे बॉडी में काफी ज्यादा है। और साथ ही साथ हवा, ऑक्सीजन, सांस अगर नहीं लेंगे तो कैसे चलेंगे। सो हवा और पानी तो हमारे बॉडी के, हमारे इस जीवन के स्ट्रक्चर को बेस करने वाले एलिमेंट हो गए। और ग्रहण का प्रभाव जब हवा और पानी को ही कवर कर ले तो ये समझ में आ जाता है कि जीवन आसान नहीं है आगे का, और जीवन में कई तरह के उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। सो हवा का दूषित हो जाना एक बहुत बड़ा प्रभाव देखने को मिलेगा। मतलब कि कई जगहों पर वायु प्रदूषण की घटनाएं अब और ज्यादा प्रभावी देखने को मिलेगी, ये बात बिल्कुल क्लियर है। चाहे वो भारत में हो जाए, चाहे वो भारत के बाहर हो जाए, बट वायु प्रदूषण की घटनाएं अब और ज्यादा बढ़ते हुए नजर आएंगी। और हवा का दूषित होना, हवा की वजह से परेशानियां पैदा होना, अस्थमा की बीमारियां होना, ये थोड़ा सा ग्राफ जो है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा। ये बात बिल्कुल क्लियर यहां पर दिखाई देती है। साथ ही साथ ऐसे समय में जब ग्रहण लग रहा है, देवगुरु बृहस्पति बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, देवगुरु बृहस्पति की पावर बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, सूर्यदेव उतना ज्यादा कंफर्ट जोन में नहीं है, राहु प्रबल होता जा रहा है और चंद्रमा दूषित होता जा रहा है। इसकी वजह से यहां पर देखा जाए तो खराब पानी पीना या पानी के पीने की वजह से बीमारियां होना, ये बिल्कुल यहां पर क्लियरली दिखाई देता है। आने वाले पंद्रह दिनों में खाने पीने का आप सभी को बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहां पर Constipation, digestion problems, loose motions, vomit होना और सांस लेने में दिक्कत होना, ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो कि आपके साथ हो सकती है। अचानक जी मचलना, जी घबरा जाना, अचानक से आप सभी को प्यास लगना और प्यास कंप्लीट ना होना, मतलब कि बार-बार पानी पीना और अपने आप को परेशान करना, इस तरह के योग यहाँ पर बहुत ज्यादा क्लियरली देखने को मिलते हैं। तो इसीलिए अपने खाने पीने पर पूरी तरह से वॉच रखिएगा और इस समय को बहुत आराम से निकालने का प्रयास करिएगा, नहीं तो ये समय आपको और ज्यादा परेशान करेगा। और क्योंकि आगे और भी कुछ ऐसे मूवमेंट बन रहे हैं जो इस तरह के योगों को बढ़ाने की कोशिश ही करेंगे, आने वाले वीडियोस में उसके बारे में भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, तो वो भी आप जरूर ध्यान से देखने की और समझने की कोशिश जरूर करिएगा। तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट क्या रहेगा इस ग्रहण का? तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट इस ग्रहण का जो रहेगा वो मानसिक अशांति को पैदा करेगा। इस वजह से आप सभी को बहुत क्लियरली यहां पर कह रहा हूं कि आने वाले कम से कम 15 से 20 दिन का जो समय रहेगा, अपने दिमाग को पूरी तरह से शांत रखें, ठंडा रखें, बैलेंस रखें, अननेसेसरी के आर्ग्यूमेंट में ना उलझें और साथ ही साथ जो भी काम करते हैं वो बहुत आराम आराम से करने की कोशिश करिएगा। किसी भी तरह से जल्दबाजी ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आपके द्वारा की गई जल्दबाजी आपको नुकसान पहुंचा सकती है और वहां पर आपको परेशानी हो सकती है। तो इसीलिए आप इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि आप सभी को किसी भी तरह की परेशानी में नहीं उलझना है। अननेसेसरी के विवादों से अपने आप को बचा के रखिएगा और साथ ही साथ पैसों के लेन देन में, बिजनेस में, पार्टनरशिप में थोड़ा सा ज्यादा ध्यान रखिएगा, नहीं तो यहां पर क्या होगा, देखिए हेल्थ खराब होगी, बिजनेस में फोकस नहीं कर पाएंगे, पार्टनरशिप के बिजनेस में चीटिंग देखने को मिल सकती है, पार्टनर आपका धोखा दे सकता है। इस तरह के योग यहां पर बहुत ज्यादा क्लियरली बन रहे हैं। और सपोर्ट ना मिल पाना, पार्टनर की वजह से परेशानियां होना या फिर रिलेशनशिप में भी आपको अपने पार्टनर से पूरी तरह से सपोर्ट ना मिल पाना भी यहां पर कहीं ना कहीं क्लियरली दिखाई देता है, जिसकी वजह से आप सभी को परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आने वाले 15 days में आपको देखने को मिल सकती है। ग्रहण के तुरंत बाद अगर आप सभी को ये सारी चीजें दिखाई दे रही हैं या आपके जीवन में इस तरह की चीजें हो रही हैं या पारिवारिक सदस्यों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ इस तरह की घटनाएं घट रही हैं, तो समझ जाइए कि उनके ऊपर ग्रहण का प्रभाव काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। बाकी आपकी अपनी कुंडली है, अपनी कुंडली में जिस तरह से योग बनेंगे उसी तरह से उसका प्रभाव और उसके सॉल्यूशंस आपको निकलते हुए नजर आएंगे। बाकी मेरी डेली रेमेडीज जो मैं बताता हूं एवरी डे, वो फॉलो कर लीजिएगा, उससे आपको फायदा मिल जाएगा। और अननेसेसरी की चीजों में उलझने से अपने आप को बचाइएगा और बड़े आराम से और रिलैक्स होकर के अपने जीवन को आगे निकालने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बात को ध्यान से समझ गए होंगे और ग्रहण काल में आराम से सो जाइएगा, भगवान विष्णु का जाप करिएगा और विष्णु सहस्त्रनाम पास में चला करके आंखें बंद करके रिलैक्स होकर के सो जाइएगा, ताकि आप सभी को किसी भी तरह का मानसिक तनाव नहीं देखने को मिलेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।